नमस्कार साथियों, उम्मीद करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। टीचर्स डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सभी लोगों को। मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों में से बहुत सारे लोग SSC JE 2024 का एग्जाम दे चुके होंगे, अब इस बात रिजल्ट भी आ चुका है। बहुत सारे लोग 2025 की तैयारी करने के लिए सोच रहे होंगे। ये वीडियो 2025 का कंप्लीट रोड मैप है, संपूर्ण जानकारी मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ। लाइक कब कब आप लोगों को फॉर्म आने के चांसेस हैं, क्या आपका एग्जाम पैटर्न रहेगा, क्या आपका सिलेबस रहेगा, क्या आपको कट ऑफ जाता है और किस तरीके से तैयारी आप कर सकते हैं। तो 2025 के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, एस्पिरेंट्स हैं, अगर आप फोकस करना चाहते हैं SSC JE 2025 पे, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। एंड अगर आप चैनल पे पहली बार हैं तो मैं आप लोगों से ये भी गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना, क्योंकि आधा अधूरा काम करने से कोई फायदा नहीं है मेरे प्यारे बच्चों। और मेरी रेगुलर क्लास भारत के हर एक गरीब बच्चों के लिए इंजीनियर्स अड्डा पे मैकेनिकल के लिए शाम को 5 बजे होता है, जो अभी आरआरबी JE के लिए हो रहा है। ऐसे ही आने वाले समय में SSC JE तमाम तरह के एग्जामिनेशंस के लिए होगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो का एक एक सेकेंड आप लोगों जरूर एंजॉय करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगा मेरे प्यारे बच्चों, SSC JE staff selection commission पूरा नाम होता है, आपको भी पता है। जूनियर इंजीनियर का एग्जाम फ्रीक्वेंट कराता रहता है। अब सवाल आप लोगों के मन में यह है मेरे प्यारे बच्चों कि SSC JE 2025 को लेकर के जैसे कि फॉर्म कब आएगा, एलिजिबिलिटी क्या रहती है, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, रिजल्ट कब आता है, सिलेबस क्या होता है, वो सारी जानकारी आज मैं आप लोगों के बीच में साझा करने वाला हूं। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा यार कि फॉर्म तो अभी आया नहीं है देखो, बट ये है कि SSC JE 2024 का फॉर्म जिस तरह से आपको दिख रहा है कि डेडलाइन, जैसे कि date of submission of online application form जैसे 28/3/2024, तो SSC अभी बड़ा शेड्यूल्ड मैनर में चल रहा है, मतलब कोई चीज डिले नहीं है। तो अब बस मैं आपको ये बता दूं कि ये जो डेट आप देख रहे हो ना 2024, अब इसको चेंज कर दीजिए, बस आप 25 कर दीजिए। इसी के आसपास आप लोगों को 2025 का सब कुछ देखने को मिलेगा, क्योंकि इधर एक दो साल से SSC बहुत सिस्टमेटिक तरीके से आपको एग्जाम कराने लगा है। और देखा आपने जिस तरह से सीबीटी टू का सीबीटी वन का रिजल्ट आया तो सीबीटी टू का डेट भी प्रॉपर तरीके से आप लोगों को आ गया, तो सब कुछ प्री डिफाइंड है। तो मैं आप लोगों से बोलूंगी आप लोगों का एग्जाम, सबसे बड़ी बात है कि एग्जाम 4/6/2024 है, तो उसी तरीके से आपको 25 में हो जाएगा 4/6/2025 में। तो आपके पास अभी से ज्यादा समय तो है नहीं। देखो जून का महीना अगर 8 से 9 महीने अगर देखा जाए तो सफिशिएंट टाइम होता है अपनी प्रिपरेशंस का। तो यदि आप चाहते हैं कि 2025 की सारी इंपॉर्टेंट डेडलाइन क्या होगी, तो इसमें बस आप ईयर चेंज करिएगा। ऐसा इसलिए मैं बोल रहा हूं ना क्योंकि SSC अब सारी चीजें रेगुलर कर रहा है। अब सवाल आप लोगों के मन में एक चीज और आएगा मेरे प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों को छोटी सी बात बता दूं। अगर आप इंजीनियर्स अड्डा पे पहली बार जुड़ रहे हैं तो मेरे प्यारे बच्चों एक थोड़ा सा आप लोगों को हेल्प मैं आपको करूंगा। अगर आप अफोर्ड नहीं कर पाते हैं हाई एजुकेशन, मतलब हाई फीस को अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, तो मैं आपको इस समय इंजीनियरिंग का वहां पे, चाहे सिविल हो चाहे मैकेनिकल, बेटा भारत का सर्वश्रेष्ठ टीम इस समय वहां पे टीचर्स डे पे आप लोगों के लिए, चाहे सिविल हो चाहे मैकेनिकल, बाईस सौ रुपए में हो चुका है। इस कूपन कोड से डबल वैलिडिटी के साथ आप ज्वाइन कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशंस को आसान बनाने के लिए 2024 के लिए। SSC JE का बैच भी इसमें मिल जाएगा, आरआरबी JE का टेस्ट सीरीज, ई बुक, टॉपर्स के हैंड रिटन नोट्स। याद रखना ज्वाइन करते समय कोड आपको यूज करना है ये, ठीक है। अब सवाल है मेरे प्यारे बच्चों कि प्रिपरेशंस कैसे करें, और ये जो डबल वैलिडिटी और प्राइस कम है, एक्स की रेगुलर प्राइस बत्तीस सौ रुपया मात्र बारह महीने के लिए, अभी आपको बत्तीस सौ रुपये में जो चीज है वो आपको बाईस सौ रुपये में चौबीस महीने के लिए मिलेगा, तो 2025 भी कवर हो जाएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं आगे। फिर आपको भी पता है कि SSC JE में exam pattern paper one, paper two दो होता है, दोनों आपके ऑब्जेक्टिव होते हैं, सीबीटी टू कंप्यूटर बेस्ड होते हैं। सबसे बड़ी बात कि जो आपका सीबीटी वन होता है ये आपको भी पता है। मैं देखो ये वीडियो जब मैं बना रहा हूं ना तो मैं ये सोच रहा हूं कि बिगिनर सोच रहा, बिगिनर को जानकारी दे रहा हूं। ऐसा नहीं मैं सोच रहा हूं कि आपको बहुत सारा पता, जिनको पता है वो तो पता ही है। बहुत सारे हर साल नए बच्चे आते हैं मार्केट में, तैयारी करना चाहते हैं, तो उनके लिए मैं ये वीडियो पूरा बना रहा हूं। तो देखो इसमें आपको देखो पेपर वन आपको सौ क्वेश्चंस होते हैं, पेपर वन में दो सौ क्वेश्चंस होते हैं, दो सौ मार्क्स के होते हैं। सौ क्वेश्चंस आपके टेक्निकल में होंगे, जिसमें पचास क्वेश्चन जीए का, पचास क्वेश्चंस आपको रीजनिंग का, और सौ क्वेश्चंस आपके रिस्पेक्टेड ब्रांच का आएगा। वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग होती है इसमें, और इसमें कट ऑफ कितना जाता है मैं आप लोगों से डिस्कस कर लूंगा। साथ में कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन सीबीटी टू होगा। जैसे सीबीटी वन का मेरिट आता है, रिजल्ट आता है, तो सीबीटी वन का एक कट ऑफ जारी होता है। फिर आपको सीबीटी टू जो कि प्योर आपका टेक्निकल होगा लेकिन ऑब्जेक्टिव होगा, कंप्यूटर बेस्ड होगा। एक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा और वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग होगी, तो टोटल थ्री हंड्रेड का। पेपर का जो फाइनल मेरिट बनता है इसमें सीबीटी वन, सीबीटी टू दोनों के बेसिस पे बनता है, ये चीज याद रखिएगा आप लोग। फिर उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों सबसे बड़ा सवाल आप लोगों के मन में होगा कि यार SSC JE का आपको यहाँ पे वैकेंसी कितना आता है। तो देखो अगर मैं 2024 की वैकेंसी की बात करूं तो जिस तरह से इलेक्शन के बाद मोदी गवर्नमेंट का रूल कुछ रुझान चेंज हुआ है सरकारी वैकेंसी के हिसाब से, तो अभी क्या है कि 1700, 1800, 2000 का ट्रेंड बना हुआ है, इसमें वैकेंसीज को इंक्रीज किया गया। तो जहां तक 2024 की बात 25 में वैकेंसी की बात किया जाए तो 2000 के आसपास मिनिमम आप देख सकते हैं। और ये सारे डिपार्टमेंट्स आपके पार्टिसिपेट करते हैं, चाहे आपका बीआरओ हो, चाहे सेंट्रल सीपीडब्ल्यूडी हो, चाहे सेंट्रल वाटर कमीशन हो, चाहे एमईएस हो, चाहे फरक्का बैरेज हो, चाहे आपको एनटीआरओ हो, चाहे नवल मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस हो, तो ये central power water research station, सभी डिपार्टमेंट्स आप लोगों के पार्टिसिपेट करते हैं और आप 2025 में भी देखोगे। अब एक सवाल है कि सारा सिलेबस SSC JE का सिलेबस क्या है? तो देखो सिलेबस की बात मैं आप लोगों को करूं तो हम आपको यहाँ पे सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल तीनों की सिलेबस की बात करेंगे। देखो ये आपको सीबीटी वन का पूरा का पूरा सिलेबस है। मैं आपको एक सीक्रेट बता रहा हूं जो आपको शायद कोई नहीं बताएगा। आप जब भी सीबीटी वन की तैयारी करें तो आप SSC JE के सीबीटी टू के सिलेबस को फॉलो करिए, क्योंकि बहुत सारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देखोगे ना तो उनके सिलेबस सीबीटी वन में सब्जेक्ट के नाम मेंशन है। अब आप बताइए आपको कैसे पता कि इस सब्जेक्ट में कौन सा टॉपिक आएगा?
तो मैं आपको बताऊं कि आप हमेशा यहां पे जो मैंने आपको सिलेबस मेंशन किया वो सीबीटी टू का, और आपको सीबीटी वन की तैयारी सीबीटी टू के सिलेबस के हिसाब से करना है। जैसे बिल्डिंग मटेरियल में ये सारे टॉपिक्स आप लोगों को, जैसे सिविल की बात कर रहे हैं, बिल्डिंग मटेरियल में देखो, अब चूंकि इस वीडियो में मैं आपको सारे सिलेबस पढ़ा तो नहीं सकता, बस हाँ ये जरूर आपको बता सकता हूं कि इन सारे टॉपिक से आपको पढ़ाई करनी है। ये सर्वेइंग, सॉइल मैकेनिक्स और, अ, हाइड्रोलिक, हालांकि एक मैंने वीडियो बना रखा है कि इन सभी टॉपिक से किस किस टॉपिक से ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल आते हैं, और मैंने आप लोगों के लिए सब्जेक्ट वाइज वेटेज, कोशिश ये करना कि एक वीडियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा जिसमें आपको सब्जेक्ट वाइज वेटेज भी है, तो आपको लिस्ट आउट करना कि ये वाला सब्जेक्ट देखो, ये इलेक्ट्रिकल का सिलेबस है बेटा, और ये देखो ऑफिशियल, ऐसे क्लिक करोगे ना तो SSC JE का ऑफिशियल सिलेबस में चले जाओगे, तो आप यहाँ से आ, पूरा का पूरा सिलेबस डाउनलोड कर सकते हो। इसी पे आपको प्रीवियस ईयर के सभी शिफ्ट के पेपर भी मिल जाएंगे पेपर। तो आपको ये समझ जाओ कि बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये। तो यहाँ पे देखो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का पूरा का पूरा सिलेबस है, ये आपको देख सकते हैं, पूरा डिटेल्ड सिलेबस है। फिर उसके बाद मैकेनिकल इंजीनियरिंग का सिलेबस है। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि ये सिलेबस है आपके सामने। अब इन्हीं सिलेबस को क्या करना है जरा बताइएगा, कवर करना है आपको। इन्हीं सिलेबस को क्या करना है, कवर करना है। अब कैसे करेंगे आपको पूरी को पूरी डिसाइड करना है। आप चाहे तो सेल्फ स्टडी कर सकते हैं, चाहे तो आप ऑनलाइन स्टडी कर सकते हैं, चाहे आप ऑफलाइन स्टडी कर सकते हैं, चाहे आप बुक से स्टडी कर सकते हैं। आपके पास मल्टीपल सोर्स ऑफ वे है जिससे आप अपनी स्टडी को कर सकते हैं। बट याद रखना, एग्जाम में सिलेक्शन तभी होगा जब आप डेडिकेटेड होकर के रेगुलर तरीके से अपनी पढ़ाई करेंगे। और मुझे भरोसा है कि आपको जब सारी जानकारी ऑलमोस्ट इस वीडियो का मैंने दे दिया तो आपको एक चीज मन में दिमाग में चल रहा होगा कि यार कट ऑफ कितना जा सकता है। सबसे बड़ी बात कि कट ऑफ कितना जा सकता है। तो देखो, अगर मैं जनरल कैटेगरी की बात करूं आप लोगों से, तो आपको भी पता है कि SSC JE का कट ऑफ, अगर मैं इंपॉर्टेंट बात करूं तो देखो कट ऑफ मैकेनिकल में जनरल कैटेगरी 132 के आसपास ज्यादा है। सिविल में अगर मैं बात करूं, अगर रिसेंटली ऑन एन एवरेज 110 118 के आसपास आपका रहता है, तो मैं आपको टारगेट बता देता हूं। हालांकि अगर आप कहोगे तो इसी आर्टिकल में आप लोगों को SSC JE के कट ऑफ के बारे में भी है, तो आप प्रॉपर तरीके से जाकर के देख सकते हैं कि कट ऑफ वगैरह कितना रहता है कितना नहीं, वो सारी चीज़ यहाँ पे आप देख, अभी देखो इसमें पेपर वगैरह के बारे में, तो टीयर वन का रिजल्ट भी देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये आपको पूरा का पूरा रिजल्ट वगैरह अनाउंस हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सिविल इंजीनियरिंग का कट ऑफ है, देख लीजिए जनरल का 122 है एंड मैकेनिकल का 132 है, ओबीसी का 116 है, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल में 131 है। तो ये आपको यहाँ पे कट ऑफ भी देखने को मिल रहा है। तो मोटा मोटा अगर बात करूँ तो आई थिंक जो बिगिनर है उनको सारी जानकारी हो गई, सिलेबस की जानकारी हो गई, कट ऑफ की जानकारी हो गई, कब कब इंपॉर्टेंट डेट वगैरह क्या क्या हो सकता है वो सारी जानकारी हो गई, कैसे पढ़ाई करें। एक मेरा हमेशा अल्टीमेट वे है पढ़ाई करने का, बच्चों को बताता रहता हूँ, हैशटैग सीपीआर, आठ से दस घंटे या जो भी पढ़ाई कर रहे हो आप पूरे पढ़ाई को तीन पार्ट में डिवाइड कर दो, कॉन्सेप्ट, प्रैक्टिस एंड रिवीजन। बस और तीनों पे अगर आपने इक्वली बैलेंस बना दिया और कॉन्सेप्ट जब भी प्रिपेयर करें आप अपने डिटेल नोट्स और शॉर्ट नोट्स बनाएं, प्रैक्टिस जब भी करें जस्ट लाइक एन एग्जाम करें, रिवीजन हमेशा आपको साइक्लिक होना चाहिए, इससे डेली दिन में आपका एक टाइम होना चाहिए रिवीजन का, फिर आपका वीक में एक दिन होना चाहिए, मंथ में दो, तीन से चार दिन आप लोग रिवीजन का रखिए, फिर चार से पाँच महीने में आठ से दस दिन रिवीजन का फ्रिक्वेंट, और फिर एग्जाम के पहले आप दस दिन पहले फ्री हो जाओ, मॉक दो, रिविजन्स करो एंड, uh, जो भी आपकी अपनी कमियां हैं उसको दूर करो। और मुझे लगता है कि इतना करोगे तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक पाएगा। तो टीचर्स डे पे मैं आप लोगों को बस SSC je 2025 के एस्पिरेंट्स को इतना ही विशेष देता हूं कि बेटा इस बार बाय डिफॉल्ट किसी वजह से अगर आपका 2024 में सिलेक्शन नहीं हो पाया तो 2025 में एक सीट पक्की करो, क्योंकि आप अभी नहीं करोगे तो कब करोगे, ठीक है। And once and again teachers day का स्पेशल गिफ्ट अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं बेटा, आपके रिस्पेक्टेड ब्रांच का जो महापैक है आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, बट कोड याद रख लेना, वाई दो सौ एक है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ठीक है, यही कोड लगा करके ज्वाइन कर लेना। धन्यवाद, thank you, bye bye, take care. If you have any doubt let me know in the comment section.